Hello everyone, welcome in our chemistry class and आज हम देखेंगे resonance structures of furan. Furan का resonating structure ड्रा करेंगे, ठीक है। तो furan क्या होता है? furan हमारा एक फाइव मेंबर्ड रिंग होता है, ठीक है। और यहाँ पे बीच में रहेगा ऑक्सीजन, चार यहाँ पे कार्बन है, one two three four and एक ऑक्सीजन है। और यहाँ पे होता है डबल बॉन्ड और एक डबल बॉन्ड यहाँ पे होता है। इसे हम बोलते हैं furan. क्या बोलते हैं? furan. देखिए ऑक्सीजन, ऑक्सीजन के पास टोटल सिक्स वैलेंस इलेक्ट्रॉन है, सिक्सटीन ग्रुप का ये हमारा एलिमेंट है, सोलह, ठीक है। तो यहाँ पे टोटल सिक्स वैलेंस इलेक्ट्रॉन होते हैं, एक दो, दो इलेक्ट्रॉन क्या हुआ है, ये बॉन्ड बनाने में चला गया, तो टोटल कितने इलेक्ट्रॉन बचेंगे? फोर। तो दो ऊपर दो नीचे, तो लोन पेयर टोटल कितना हो गया? एक लोन पेयर में दो इलेक्ट्रॉन होते हैं, तो दो लोन पेयर में चार इलेक्ट्रॉन, तो यहाँ पे दो लोन पेयर हैं। अब resonance में हमारा क्या होता है, देखिए ये जो लोन पेयर है ये अंदर है रिंग के, और ये जो लोन पेयर है ये रिंग के बाहर है। तो जो रिंग के बाहर वाला लोन पेयर है वो हमारा resonance में पार्टिसिपेट नहीं करता है, वो ऐसे ही रहेगा। जो रिंग के अंदर वाला है वो हमारा resonance में पार्टिसिपेट करेगा, ठीक है। अब देखिए इसमें कॉन्जुगेशन देखना है, कॉन्जुगेशन कैसा है, डबल सिंगल डबल, डबल है फिर सिंगल है फिर लोन पेयर है, sorry double single and lone pair, या फिर हम बोल सकते हैं लोन पेयर सिंगल डबल। तो ये इसमें क्या है, कॉन्जुगेशन। तो यहाँ पे ये resonating structure शो करेगा, ये हमारा लोन पेयर है, ठीक है। तो अब हम ड्रा करते हैं इसका resonance structure. ये हो गया furan, ठीक है, ये हो गया लोन पेयर, और एक डबल बॉन्ड यहाँ पे है, एक यहाँ पे। देखिए पहले में क्या होगा, ये जो हमारा लोन पेयर है वो कन्वर्ट हो जाएगा बॉन्ड पेयर में, यहाँ बॉन्ड बना लेगा, और जो ये बॉन्ड पेयर है वो कन्वर्ट होगा लोन पेयर में, तो यहाँ पे आएगा नेगेटिव चार्ज। तो क्या बनेगा, ये हो गया ऑक्सीजन, ठीक है, यहाँ पे फॉर्म हो जाएगा डबल बॉन्ड। जब यहाँ पे देखिए ऑक्सीजन दो से ज़्यादा बॉन्ड फॉर्म किया तो इस पे आ जाएगा पॉजिटिव चार्ज, अब यहाँ पे आएगा नेगेटिव चार्ज, ठीक है, और ये जो बॉन्ड है वो ऐसे ही रहेगा, और ये इसका लोन पेयर। आगे क्या होगा, ये जो लोन पेयर है इसको हम लोन पेयर बोले या फिर नेगेटिव चार्ज बोले, तो ये क्या हो जाएगा, यहाँ पे बॉन्ड फॉर्म कर लेगा, जो बॉन्ड है वो यहाँ पे आ जाएगा negative charge. Lone pair convert होगा बॉन्ड पेयर में, बॉन्ड पेयर कन्वर्ट होगा लोन पेयर में, तो क्या बन जाएगा, ये हो गया ऑक्सीजन, इस पे आएगा पॉजिटिव चार्ज, यहाँ पे डबल बॉन्ड, ये पॉजिटिव चार्ज है, ठीक है, और यहाँ पे एक लोन पेयर। अब ये यहाँ पे फॉर्म करेगा डबल बॉन्ड, तो एक डबल बॉन्ड यहाँ पे आ गया, और जो नेगेटिव चार्ज था वो आएगा यहाँ पे इस पोजीशन पे, ठीक है, ये है नेगेटिव चार्ज। अब आगे क्या बनेगा, देखिए इस बार क्या होगा, ये जो नेगेटिव चार्ज है यहाँ पे ये फॉर्म कर लेगा बॉन्ड, ठीक है, और जो ये बॉन्ड है ये फिर से कन्वर्ट हो जाएगा यहाँ पे लोन पेयर में, लोन पेयर कन्वर्ट हो गया बॉन्ड पेयर में, बॉन्ड पेयर कन्वर्ट हो गया लोन पेयर में, यहाँ पे आएगा नेगेटिव चार्ज। तो क्या बनेगा, ये हो गया ऑक्सीजन, इस पे है पॉजिटिव का चार्ज, ठीक है, यहाँ पे प्लस हम लिखे हैं, और ये हो गया लोन पेयर इसका। अब देखिए ये यहाँ पे बॉन्ड फॉर्म कर लिया तो यहाँ पे हो जाएगा डबल बॉन्ड, ठीक है, यहाँ पे डबल बॉन्ड पहले से था, और यहाँ पे हो जाएगा नेगेटिव चार्ज, ये जो बॉन्ड पेयर था वो लोन पेयर में कन्वर्ट हो गया, तो नेगेटिव चार्ज आ गया यहाँ पे। एक structure इसका और बनेगा। अब देखिए ये जो लोन पेयर है वो फिर कन्वर्ट हो जाएगा बॉन्ड पेयर में, जो बॉन्ड पेयर है वो कन्वर्ट हो जाएगा लोन पेयर में, तो क्या बनेगा, ये हो गया ऑक्सीजन, ठीक है, इस पे हो गया पॉजिटिव का चार्ज, देन यहाँ पे लोन पेयर। अब यहाँ पे फॉर्म होगा बॉन्ड, यहाँ पर ऐसे, और एक बॉन्ड है ऐसे यहाँ पे, और यहाँ पे आएगा नेगेटिव चार्ज, ये डबल बॉन्ड है, ठीक है, और यहाँ पे आ गया नेगेटिव चार्ज। इसके बाद अगर हम structure बनाएंगे तो यही structure मिल जाएगा। देखिए कैसे, ये हम फिर यहाँ पे शिफ्ट कर देंगे और ये क्या होगा, यहाँ पे आ जाएगा, तो यहाँ पे दो लोन पेयर हो जाएंगे और हमें यही वाला structure मिल जाएगा, ठीक है। तो टोटल इसके फाइव resonating structure होते हैं। ये structure हमें मिलेगा, इसके आगे बनाएंगे तो कितना हो गया, one two three four and five. तो furan के टोटल फाइव resonating structure होते हैं। हमने अच्छे से यहाँ पे एक्सप्लेन कर दिया है। आई होप आपको समझ में आया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में।